हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे सैपटेक technical analysis में। आज से 15 डेज बिफोर मैंने एक analysis किया था कि नेक्स्ट 45 डेज में एक बड़ी गिरावट आ सकती है Nifty में। उसी कड़ी के अकॉर्डिंग आज हम analysis जानने की कोशिश करेंगे ऐसा क्यों मैंने बोला था और अभी भी क्या गिरावट का सिग्नल है। सेकंड थिंग, मैंने अभी बीच बीच में जो मूवमेंट आ रहा है अप और डाउन का, उसकी कंप्लीट analysis करता हूं कि हाँ यहां से तेजी आ जाएगी, यहां से मंदी आ जाएगी। उस चीज को, उस बड़ी गिरावट के पार्ट को जोड़े नहीं, क्योंकि अभी भी बड़ी गिरावट आने की चांसेस अभी 45 डेज खत्म नहीं हुआ है। उसको मैं चार्ट पे क्लियर करूंगा। उससे पहले मेरा डिस्क्लेमर है कि जो भी मेरी स्टडी और analysis है ओनली एजुकेशनल लर्निंग पर्पज से, न कि ट्रेडिंग पर्पज से। ट्रेड करने से पहले जरूर स्टडी और analysis कर लें, क्योंकि दिए हुए लेवल पे या कोई भी स्टडी के बेसिस पे अगर आप ट्रेड या इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसमें हमारी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। तो ये हमने Nifty का वीकली चार्ट खोला हुआ है और Nifty में आपको ये दिख रहा है कि Nifty में ये जो चार्ट है ये आपको क्लियर दिख रहा है हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनते हुए। और इस हेड का, ये जो हेड है, अभी हमने जो जुलाई में हेड बनाया था उसका ये शोल्डर, राइट शोल्डर डेवलप हो रहा है और इसका जो मैक्सिमम Target जो है इस Target के 2% आगे या पीछे, तो 2% आगे ये जो Target है लगभग ऑलमोस्ट 10,173 जो जनवरी का हाई है, जनवरी का हाई है। तो जनवरी के हाई एक इंपॉर्टेंट लेवल है जो मैं पिछले हर तेजी में ये शेयर कर रहा हूं कि मैक्सिमम जो है 11,200 तक Nifty जाएगी, उसके बाद गिरेगा। तो 11,000, लेकिन 10,855 एक इंपॉर्टेंट लेवल है, उसके ऊपर आज इसने इस हफ्ते की क्लोजिंग हुई है। पीछे 2-4 हफ्ते पहले क्लोजिंग हुआ था लेकिन वो सस्टेन नहीं किया। तो सेकेंड लेवल जो जनरेट हुई थी 10,922 और 980, 970, 980, ये इंपॉर्टेंट लेवल है। उसके बार बार ये नीचे फिसल जा रहा है, लेकिन किसी भी कारणवश 11,180, 11,250, 11,080, ये सारे रेजिस्टेंस लेवल है। मीन्स कि 10,855 से लेकर के 11,200 का जो जोन है वो बहुत बड़ा हेडल रहेगा, रेजिस्टेंस रहेगा, और जब तक उसके बीच में ट्रेड करेगा तब तक बाजार में एक खतरा बना रहेगा। और ये हेड और शोल्डर पैटर्न बनने के साथ साथ ये कंप्लीट आपको ये थर्ड वेव का, मैंने इलियट वेव थ्योरी के बेसिस पर लास्ट ईयर में एक analysis किया था, ये हमने बोला था कि थर्ड वेव का फिफ्थ वेव कंप्लीट हो रहा है और वहां से हम गिरेंगे तो लगभग 9500 की तरफ जा सकते हैं। तो उसके लिए ये पैटर्न फिफ्थ वेव कंप्लीट होने के बाद जो करेक्शन के जो पैटर्न बनते हैं, एबीसी पैटर्न या एबीसीडी पैटर्न, कॉम्प्लेक्स करेक्शन जो होता है वो एबीसीडी पैटर्न होता है। तो एबीसीडी पैटर्न में और एबीसी पैटर्न में डिफरेंस बस थोड़ा सा यही होता है कि एबीसीडी पैटर्न जब होगा कॉम्प्लेक्स करेक्शन में चला जाएगा तो हो सकता है कि हम 10,000 के लेवल को ब्रेक न करें, लेकिन वो टाइम वाइज करेक्टिव रैली में चला जाएगा। तो आप देख रहे हैं ये हमने ए बनाया है और ये सेकेंड लेग बी चल रहा है, वीकली चार्ट पे सारी चीजें स्टडी की जा रही है, बी लेग चल रहा है और सी लेग इसका पेंडिंग है। अगर चार्ट पे हम ड्रॉ करना चाहेंगे तो ये लेग है, ये कंप्लीट होता है और ये बी लेग है और एक सी लेग जो नीचे की तरफ कम बनेगा। तो लगभग ये वाला Target और नेकलाइन जो है 10,000 के लेवल से अगर ब्रेक करेगा तो लगभग 93, 9400 की तरफ जा सकता है। लेकिन अगर टाइम वाइज करेक्शन में फंसा रह गया और उसके लिए कंडीशन ये है कि 10,200 का लेवल टूटना चाहिए, नहीं तो ये टाइम वाइज करेक्टिव रैली में रहेगा। मींस कि Nifty 10,200 11,200 के बीच में हो सकता है कि अगला 6 महीने का रेंज टाइम वेस्ट कर दे। अगला 6 से एक्चुअली 8 महीने का करेक्शन एक कंप्लीट हो रहा है और बीच में जो तेजी देखी गई थी उस करेक्शन का एक साइडवेज मूवमेंट हम देख रहे हैं अभी, और यहाँ से एक और 3 महीने की करेक्शन और देखी जा सकती है। तो जो हमने analysis किया था कि 45 डेज में Nifty गिर सकता है, तो इसी स्टडी के बेसिस पे किया था। अभी भी उभरा नहीं है बाजार और उसके लिए फरवरी तक आपको वेट एंड वॉच करना है। हर तेजी में आपको अच्छे स्टॉकों में प्रॉफिट बुक करते रहना है और लॉन्ग टर्म के पर्पज से ये बुल मार्केट का करेक्शन है, क्योंकि हम थर्ड वेव के फिफ्थ वेव कंप्लीट करके एबीसी पैटर्न करेक्टिव रैली करने के बाद नेक्स्ट जो बुल रन स्टार्ट होगा, बहुत बड़ा बुल रन चलने वाला है, 2 से 2.5 साल चलेगा। लेकिन अभी की जो गिरावट है, अभी जो करेक्टिव रैली स्टार्ट हुआ है, इस करेक्टिव रैली में हमेशा अच्छे स्टॉकों में इन्वेस्ट करें। और आपको ये मैं क्लियरली बोल सकता हूं कि हो सकता है कि 10,000 10,200 के रेंज में जो स्टॉक आज 100 रुपए के मिल रहे हैं, हो सकता है 150 रुपए के भी हो जाए। तो स्टॉक वाइज मूवमेंट रहेंगे। लाइक मैंने इसी चैनल पे सितंबर अक्टूबर के गिरावट में PFC, PTC, REC, Bank of India, Oriental Bank, Commerce, ये सारे स्टॉकों पे बुलिश व्यू दिया था, वो सारे स्टॉक ऊपर हैं। ये मार्केट की ये बिहेवियर होता है। मार्केट आपको पता है कि बहुत सारे स्टॉक 11,000 के Nifty आने के बावजूद भी बहुत सारे स्टॉक आउट परफॉर्म नहीं कर रहे थे और बहुत 2, 4, 5 स्टॉक ऊपर की तरफ मैनेज किए जा रहे थे, इंडेक्स मैनेजमेंट। उसी का ये एक साधारण सा वो आप उन्हीं सारे स्टॉकों में एक करेक्टिव रैली देखेंगे जो इंडेक्स मैनेज कर रहे थे और उन्हीं में करेक्शन जारी रहेगा। आप लोग समझ गए होंगे बहुत सारे स्टॉकों पे अलग अलग व्यू स्टडी करनी पड़ेगी, लेकिन जो स्टॉक अभी थकावट के सिग्नल दे रहे हैं उन्हीं में करेक्शन रहेगा। लेकिन जो स्टॉक पहले से थक गए हैं और वैल्यू बाइंग आ रहे हैं, जिनकी कंपनियां और डिविडेंड पेइंग कंपनी है, उनमें इन्वेस्ट करने की जरूरत है। मार्केट नीचे आएगा तो भी वो स्टॉक थोड़ा सा ऊपर के लेवल से करेक्ट करेंगे, लेकिन अल्टीमेटली वो तेजी में ही रहेंगे। तो हमने इस analysis के बेसिस पे जानने की कोशिश किया है कि बाजार में जो गिरावट आएगी क्यों आएगी और कहां तक आएगी। तो उसके लिए 10,200 का लेवल टूटेगा तो ही बड़ी मंदी आ सकती है और 11,200 तक हम रेजिस्टेंस फेज में ही रहेंगे। अगर आपको तरीके से फिबोनाची रिट्रेसमेंट अगर देखा जाए, इसको फिबोनाची रिट्रेसमेंट के बेसिस पे स्टडी की जाए। एक्चुअली मैं गैन स्टडी के कारण चार्ट देखना तो मैं छोड़ ही दिया हूँ, चार्ट को मैं फॉलो ही नहीं करता। एक्चुअली पैसा जो बनता है स्विंग ट्रेडिंग से, और आप लोग अगर मेरे जो भी मेरे पुराने फॉलोअर हैं उनको पता है कि हाँ, हम हर गिरावट को अगर 11,200 के ऊपर जाएगा बाजार तो भी हम पकड़ेंगे। तो मैक्सिमम देखिए ये 78% तक रिट्रेसमेंट हो सकती है। अगर ये हाई है और ये लो है तो 78% की रिट्रेसमेंट 11,400 तक की हो सकती है और 61% रिट्रेसमेंट जो है 11,090 तक की हो सकती है, 11,092 तक की हो सकती है। इसके बीच में एक्चुअली Nifty के केस में ये थोड़ा सा लेवल ब्रेक होते हैं और हो सकता है पहले या ऊपर से नीचे आ जाए। और ये थर्ड अटेम्प्ट है, अगर आप डेली चार्ट पे देखेंगे तो ये थर्ड अटेम्प्ट है ऊपर की तरफ जाना। अगर तीसरे अटेम्प्ट में अगर ऊपर की तरफ सस्टेन कर जाता है 11,400 के आसपास ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो ही एक बड़ी तेजी की उम्मीद की जा सकती है इस रैली में, वरना अवॉइड करना है। यहाँ पे स्टॉक स्पेसिफिक तेजी और मंदी करना है और बाजार में थोड़ा सा संभल के काम करना है फरवरी तक। मैं हर वीडियो में ये शेयर करता हूँ लगभग, तो अभी भी ऐसा नहीं कि मैं बहुत बड़ा बुलिश हो गया हूँ। और हम अगर गिरावट आएगी तो उसको भी कैचअप करेंगे, घबराने की बात नहीं है। लेकिन हमें बस Nifty का जो हमने एक वीडियो बनाया था कि 45 डेज में एक बड़ी गिरावट आज आएगी, उसका बहुत सारे लोगों का मेरे पास फोन आ रहे थे कि क्या वो गिरावट खत्म हो गई, तो नहीं, उस गिरावट का सिग्नल अभी खत्म नहीं हुआ है। सेकंड थिंग, वीकली चार्ट पे MACD crossover हो रहा है, तो ये MACD एक बार ऊपर से ऊपर से फिसलेगा और MACD पे RSI थोड़ा सा डेंजर जोन में आया है, मीन्स की रेजिस्टेंस पे आया है। 52 53 के ऊपर सस्टेन कर जाता है, इस हाई को ब्रेक कर जाता है, नेक्स्ट वीक में सस्टेन कर जाता है, तो चांसेस रहेगा तेजी का। वैसे चार्ट बहुत अच्छा है तेजी के लिए, चार्ट अच्छा है, शॉर्ट टर्म चार्ट अच्छा है। और रह गई बात लॉन्ग टर्म के व्यू से ट्रेडिंग नहीं होता है। अगर आप ट्रेडर हैं तो हमारे लॉन्ग टर्म व्यू को अवॉइड करें। शॉर्ट टर्म अभी मार्केट ऊपर जाने वाला है तो ऊपर की तैयारी करेंगे, नीचे जाने वाला है तो नीचे की तैयारी करेंगे। मैं यहाँ पे दोनों बातें नहीं कर रहा हूँ, क्लियर व्यू दे रहा हूँ कि अभी भी सिग्नल डाउन ट्रेंड में ही है। अगर ये हेड एंड शोल्डर का पैटर्न टूटेगा, जिस दिन भी ये नेकलाइन ब्रेक करेगा, कम से कम 700-800 पॉइंट की गिरावट हो सकती है, बहुत शार्प गिरावट होगी, बहुत शार्प। तो इसलिए थोड़ा सा, और ये अच्छे बड़े बड़े कंपनियों में ही गिरावट आएगी। आपने देखा है 35-35% वैल्यू इरोज होते हुए देखा है आपने, किसमें? मारुति 35% अपने वैल्यू को खो चुका है। और HDFC जैसा बैंक, HDFC ये सारे स्टॉकों में अभी उतनी बड़ी गिरावट नहीं हुई है। इंडसइंड बैंक में उतनी बड़ी गिरावट नहीं हुई है। कोटक बैंक में गिरावट देखी गई थी, इंडसइंड में भी थोड़ी सी करेक्शन हुआ था। यस बैंक लगभग 80% करेक्ट कर गया, 70%। तो ये क्या गिरावट जब आएगी तो आपसे पूछ के नहीं आएगी, लेकिन हम अब अभी तेजी है तो तेजी को पार्टिसिपेट करेंगे, मंदी है तो मंदी को पार्टिसिपेट करेंगे। अभी हम डेंजर जोन से बाहर नहीं गए हैं, उसी के पर्पज से मैं वीडियो डेवलप कर रहा हूं। कभी भी पोजिशनल आप पोजीशन ले रहे हैं तो अच्छे स्टॉकों पे लीजिए, बस मेरा यही रिक्वेस्ट है। और जो भी मेरा व्यू है ओनली एजुकेशनल लर्निंग पर्पस है, ना कि ट्रेडिंग पर्पस है। ट्रेड करने से पहले जरूर अपनी स्टडी analysis कर लें। Thanks for watching this video. Okay, bye.